तो दोस्तों आज का फर्स्ट एपिसोड है ट्रेनिंग के सब्जेक्ट लेकर। तो आपके ट्रेनिंग के जो टाइम टेबल मैं आपको दिखाता हूँ, इस टाइम टेबल में आपका जो पहला सत्र है वो सत्र है ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की बैठकों के बारे में आपको जानकारी देना। और उसके बाद ग्राम पंचायत की समितियों के बारे में जो कि पंचायती अधिनियम में दिए गए हैं। तो आपको बता दें कि ये वीडियो Panchyat Sahayak के साथ साथ गांव के किसी भी युवक, प्रधान, सदस्य या फिर क्षेत्र पंचायत सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये जानकारी आपके लिए मस्ट है। तो उम्मीद करता हूं इस जानकारी को पूरे लास्ट तक देखेंगे। दोस्तों यहाँ पे पहला जो विषय है वो ग्राम सभा है और ग्राम पंचायत। तो जान लेते हैं Gram Sabha क्या होती है। तो Gram Sabha क्या होती है जान लें आप। जो भी आपके गांव का जन समुदाय है, मतलब आपके जो भी वयस्क मतदाताओं का ग्रुप है, जो वोटर लिस्ट है आपकी उस गांव की, वही कही जाती है ग्राम सभा। इसका मतलब कि जो व्यक्ति उस मतदाता सूची में शामिल नहीं है वो ग्राम सभा का मेंबर नहीं है। जो वयस्क मतदाताओं की सूची है वही हमारी होती है ग्राम सभा। That is एक चीज होगी। और दूसरी चीज होती है हमारी ग्राम पंचायत। तो यहाँ पे जान लें हम कि ग्राम पंचायत क्या होती है। हमारे जो वार्ड मेंबर्स होते हैं उन वार्ड मेंबर्स को मिला करके बनाई जाती है Samitiya, और ये Samitiya साथ में प्रधान मिलकर के क्या होता है, ये ग्राम पंचायत बन जाती हैं और ये काम करती हैं उस ग्राम सभा के विकास कार्य के लिए। तो इन दोनों की बैठकें होती हैं। ग्राम सभा की दो बैठकें, एक रबी फसल के बाद जो आपका अप्रैल के माह में होती है, दूसरी खरीफ फसल के बाद जो कि आपकी लगभग 2 अक्टूबर से 31 जनवरी के बीच में करा ली जाती है। अब हम बात करें दूसरी समिति को, तो यहाँ पे ग्राम पंचायत है, जिसमें क्या होते हैं आपके प्रत्येक 15 से 20 घर पीछे एक वार्ड बनाए जाते हैं और वहां से Ward Member निर्वाचित किए जाते हैं और उन्हीं Ward Member को मिला के मिलाई जाती है हमारी 6 Samitiya. तो इन समितियों का कार्य क्या है, दायित्व क्या है, इनके नाम क्या है, तो आइए जान लेते हैं कि ग्राम पंचायत जिन समितियों को मिला के बनती है, जिसमें किन किन समितियों के अध्यक्ष प्रधान होते हैं, किन के उनके Ward Member बनाए जाते हैं और उनके क्या अधिकार होते हैं। तो यहाँ पे साफ साफ आप देख सकते हैं कि नियोजन एवं विकास समिति, शिक्षा समिति, प्रशासनिक समिति, निर्माण कार्य समिति, स्वास्थ्य एवं कल्याण समिति, ग्राम पंचायत पेयजल एवं स्वच्छता समिति की बात कही गई। दोस्तों ये जो Samitiya हैं अगर इनका गठन नहीं होता है तो फिर पंचायत का गठन नहीं होता, मतलब प्रधान अपनी समिति बनाए, मतलब अपनी मंत्रिमंडल को गठित नहीं कर पाता है। दोस्तों जिस तरह से हमारा प्रधानमंत्री पूरे देश में मंत्रिमंडल बना के काम करता है, हमारा मुख्यमंत्री प्रदेश में बना के काम करता है, ठीक उसी तरह से प्रधान जो है ये गांव लेवल पर अपना मंत्रिमंडल बना करके काम करता है। ठीक उसी प्रक्रिया में ये हमारे जो Samitiya होती हैं, मंत्रिमंडल होती हैं, इनको भी अलग अलग 29 विभागों के दायित्व दिए जाते हैं। तो आइए बात कर लेते हैं कौन कौन से काम दिए जाते हैं, कौन कौन सी जिम्मेदारी होती है इन समितियों के पदाधिकारियों की। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करें नियोजन एवं विकास समिति की, तो यहाँ पे ग्राम पंचायत की योजना तैयार करना, कृषि, पशुपालन और गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों का संचालन करना। इसमें प्रधान सभापति होता है, मतलब प्रधान ही जो है उसको अध्यक्ष भी कर सकते हैं। उनके अलावा 6 अन्य सदस्य होते हैं। अनुसूचित जात, जनजात, महिला और पिछड़े वर्ग के एक एक सदस्य जो होते हैं इसमें अवश्य होंगे और ये सारे जो हैं सभी तरह के समितियों में होते हैं। तो बता दें आपको नियोजन और विकास समिति, शिक्षा समिति और प्रशासनिक समिति, इन तीनों के जो अध्यक्ष होते हैं संवैधानिक रूप से कहें तो सभापति ये प्रधान होते हैं। तो जो सेकंड समिति है उसे बोलते हैं शिक्षा समिति, उसके क्या कार्य हैं ये जान लेते हैं। यहाँ पे प्राथमिक शिक्षा, उच्च प्राथमिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा, उसके साथ साथ साक्षरता संबंधित कोई भी मुद्दे होंगे तो ये समिति का कार्य होता है कि उस संबंधित मुद्दों पर फैसला लेना इसका दायित्व होता है। दोस्तों यहाँ पे बात करें प्रशासनिक समिति को, प्रशासनिक समिति हमारी तीसरी समिति है जिसके अध्यक्ष या सभापति आप कह सकते हैं प्रधान होता है और इसके कार्य क्या होते हैं, राशन संबंधित जो भी आपके गांव में वितरण प्रणाली होती है उसके सारे काम, उसकी घटौली ना हो, उसके साथ साथ उसके भाव, रेट और सबको मिले समान दर पे, इस सब की जिम्मेदारी इस प्रशासनिक समिति की होती है, मतलब जिसका अध्यक्ष प्रधान होता है। इसके अलावा जान ले जो भी कर्मचारी हमारे गांव लेवल से जुड़े होते हैं उन विभाग के अधिकारियों से समन्वय बनाना, उनके साथ में मीटिंग करना, बैठक करना, अपने काम की करवाना ही इस विभाग की मेन जिम्मेदारी होती है। तो आइए बात करते हैं चौथी समिति की। दोस्तों यहाँ पे चौथी अहम समिति होती है जिसे हम बोलते हैं निर्माण कार्य समिति। निर्माण कार्य समिति के जो अध्यक्ष होते हैं सभापति, वो किसी वार्ड मेंबर्स को ही उनमें से एक करके बनाया जाता है, मतलब प्रधान इसमें अध्यक्ष नहीं होता है। तो ये जो भी इसमें निर्माण के काम होते हैं, चाहे वो राज्य वित्त, केंद्रीय वित्त या फिर मनरेगा से कराया जाए, इन सब में जो है ये निर्माण समिति के जो अध्यक्ष होते हैं इनकी जिम्मेदारी होती है इनकी गुणवत्ता सुनिश्चित करना और सारे कामों की देखरेख करना भी। तो ये बात कर लेते हैं पांचवी समिति की, जिसे हम कहते हैं स्वास्थ्य एवं कल्याण समिति। स्वास्थ्य एवं कल्याण समिति का भी जो अध्यक्ष होता है कोई एक Ward Member बनाया जाता है, उन्हीं समूह से चुन करके कोई एक Ward Member बनाया जाता है और उसके क्या काम की जिम्मेदारी होती है आइए जान लेते हैं। यहाँ पे चिकित्सा, स्वास्थ्य, परिवार कल्याण संबंधी कार्य और समाज कल्याण, विशेष रूप से महिला एवं बाल कल्याण की योजनाओं को संचालन, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति तथा पिछड़े वर्गों के उन्नति एवं संरक्षण के लिए जो भी कार्य योजना होगी उसको बनाना, करना, उनके लिए प्रयासरत रहना इस समिति के मेन जिम्मेदारी होती है। यहाँ पे छठवीं समिति है जिसका नाम है पेयजल एवं स्वच्छता समिति, जिसका काम होता है राजकीय नलकूप संचालन एवं गाँव में पेयजल की व्यवस्था करना। तो इसके भी Ward Member जो होते हैं वो सभापति बनाए जाते हैं और इन 6 समितियों का गठन नहीं होगा तो पंचायत गठित नहीं होती है। इन 6 समितियों को मिलाकर के पंचायत बनती है और वो इन ग्राम सभा के लिए जो हमारे वयस्क मतदाता होते हैं इनके लिए बनाती है योजना। तो उम्मीद करता हूं कि आप 6 समितियों के बारे में जान गए होंगे, लेकिन इनके अलावा भी कुछ और Samitiya होती है। तो यहाँ पे बात करें तो 4 तरह की Samitiya होती है। एक अस्थायी समिति जिसके बारे में मैंने आपको बताया, उसके अलावा एक उप समिति होती है। तो उप समिति आप जान लीजिए, उप समिति में क्या होता है, यहाँ पे 2 तरह की Samitiya आती हैं, एक भू प्रबंधन समिति और एक स्वास्थ्य स्वच्छता और पोषण समिति। तो आप ये भी जान लीजिए कि भू प्रबंधन समिति क्या होता है, इसमें सारे वार्ड मेंबर्स वही होते हैं, लेकिन सचिव के रूप में जो काम करता है वो आपका लेखपाल इसमें जोड़ लिया जाता है, बाकी प्रधान इसका अध्यक्ष होता है। भूमि के गांव के जो भी मुद्दे होते हैं, चाहे वो किसी को पट्टा करना हो तो भी वो उसकी सूची बनाएगा, या फिर भूमि का रखरखाव जो भी गांव की भूमि है, चाहे वो ग्राम समाज की भूमि हो चाहे वो जंगल की जमीनें हो, उनका रखरखाव देख रेख करना इस समिति की जिम्मेदारी होती है। दूसरी हम बात कर रहे हैं जिसकी स्वास्थ्य स्वच्छता और पोषण समिति की, तो इसमें क्या होता है कि गाँव के जो भी स्वास्थ्य और बच्चों के पोषण से मामले होते हैं, इसमें आपकी आशा जो होती है प्रधान के साथ में संयुक्त होकर के समिति बनाती है, और आशा ही क्या होती है इसकी जो है वो होती है सचिव। तो आप ये जान लिया, ये दोनों हमारी उप समिति हो गई है और एक हमारी हो गई है अस्थायी समिति। तो अस्थायी, उप और तीसरी हमारी जी होगी, इसको बोलते हैं विभागों द्वारा बनाई गई Samitiya. तो विभागों द्वारा बनाई Samitiya क्या होती है कि जैसे कुछ भी कोई गांव पे प्रकोप आ गया, कोई बाढ़ महामारी इस तरह समस्या आ गई, तो उस समस्या से निपटने के लिए क्या करता है, हम ग्राम पंचायत जो है अपने हिसाब से समिति बनाती है, किसी एक विभाग के एक मेंबर को शामिल करती है। जैसे कि अभी निगरानी समिति बनी थी, इस तरह से बाल संरक्षण समिति बनती है, या फिर कोई भी समिति आप समय अनुसार आवश्यकता अनुसार बना सकते हैं। जिस विभाग से रहेगी उस विभाग के किसी अधिकारी को सचिव के रूप में इसमें मिला करके इस समिति को संचालन ग्राम पंचायत कर सकती है। तो ये हो गया विभागों द्वारा बने। एक हम बात करते हैं संयुक्त समिति। तो संयुक्त समिति क्या होती है कि गांव के जो बाहर ऐसे कोई नदी जा रही है, उस नदी को अगर जलाशय के रूप में कहीं बदल के कुछ उद्योग या कोई सिंचाई का काम करना है तो वो नदी पे अधिकार एक गांव का नहीं होता, कई गांव का होता है। तो आसपास के 2-3 गाँवों को मिला करके वहां के Ward Member के साथ में जो है ये समिति बनाई जाती है और अपने खुद की नियमावली बना करके ये समिति काम करती है। मुख्य रूप से उद्योग वगैरह करना होता है तो इस तरह की समिति बनाई जाती है और ये आपस में काम करती है। तो I hope आप जान चुके होंगे आपका जो पहला सिलेबस था कि किस तरह से समिति हमारे बीच में काम करती हैं, कौन कौन Samitiya होती हैं और क्या इसके दायित्व होते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you, bye, जय हिंद।